हाँ जी, गुड इवनिंग, कैसे हो सर? ठीक है। आज आखिरी क्लास डेरिवेटिव की, और ये समझ लो कि एक बहुत बड़ा टेंशन आपने खत्म कर दिया, एक बहुत बड़ा टेंशन। एसएफएम का सबसे मुश्किल चैप्टर आपने खत्म कर दिया, अब कुछ नहीं बचा, अब एसएफएम बिल्कुल आसान है। लेकिन ये ऐसा है कि मेरे साथ साथ तो बनता, मेरी बात समझना, दिक्कत क्या आ रही है बच्चों को, बच्चों की ये आ रही है कि सर आपके साथ साथ जब हम क्लास में क्वेश्चंस कर रहे हैं तो हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे ही हम उसको एक दो माह बाद देखते तो हम भूल गए होते हैं। भूलोगे ही ना यार, डेरिवेटिव बिल्कुल नया है, कोई अकाउंट थोड़ी ना बना रहे हो कि कैश अकाउंट बनाना है कि बैलेंस शीट बनाना, वो तो जिंदगी भर से करे, करते आ रहे हो आप लोग। कहना क्या चाहते हो सर? रिवीजन करना पड़ेगा, हर महीने में एक बार डेरिवेटिव देख लो, या मेरा रिवीजन वीडियो डला हुआ है यूट्यूब में, रिवीजन वीडियो देख लो, एक ही बात, दो तीन घंटे का एक रिवीजन वीडियो। अगर मैं कहूँ यूट्यूब में जाओगे तो डेरिवेटिव में मेरा तीन घंटे का एक रिवीजन वीडियो मिल जाएगा। अगर तीन घंटे में सारी चीज़ें रिवीजन हो जाती तो और क्या चाहिए यार आपको ज़िंदगी में। आज की क्लास में क्या होने वाला, आज आखिरी क्लास है, ब्रेक से पहले पहले हम बीटा मैनेजमेंट के सारे क्वेश्चन खत्म कर देंगे, उम्मीद है मुझे, उम्मीद क्या कर ही देंगे सर, ठीक है। और ब्रेक के बाद एक कमोडिटी फ्यूचर है, उस मैटर पे डिस्कशन होगा, छोटा सा टॉपिक है, मतलब आज खत्म पूरा डेरिवेटिव, यस आज खत्म, तो जल्दी जल्दी करें बिना टाइम बर्बाद किए। और ये रहा क्वेश्चन, होमवर्क हो गया है, आई होप कि होमवर्क हो गया होगा। एक क्वेश्चन मैंने अभी छुड़वाया है और एक क्वेश्चन मैंने बीच में छुड़वा दिया था, बाकी तो होमवर्क दिया हूँ। हाँ सर, और मैंने कौन सा क्वेश्चन छुड़वाया था आपसे? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी छुड़वाया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी बीटा मैनेजमेंट में हम ये क्वेश्चन सबसे लास्ट में करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर पे आ जाते सीधा, बोल क्या रहा है जरा देखते हैं। लिखा हुआ है mister S G sold, sold, sold का मतलब क्या समझते हो सर? सोल्ड का मतलब होता है शॉर्ट पोजीशन, बिल्कुल। Five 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 four month Nifty future on first Feb two thousand twenty for rupees nine lakh at the time of closing. देखो सुनो वो क्या बता रहा है, यहाँ थोड़ा सा लाइन खींच लूं। आज की डेट कौन सी है सर? आज की डेट है फर्स्ट फेब टू थाउजेंड।
और इन्होंने कितना रुपए लगा दिया है? इन्होंने 9 लाख रुपए लगा चुका है। सर कितने कॉन्ट्रैक्ट, कितने कॉन्ट्रैक्ट? 5 कॉन्ट्रैक्ट पर, 5 कॉन्ट्रैक्ट। तो एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू वैसे निकल सकता है, पर जरूर मुझे अभी, अभी तो पढ़ लेते कुछ। At the time of closing of trading on the last Thursday of May 2020, आज की डेट है फर्स्ट फेब, और ये जो कॉन्ट्रैक्ट किया है ये किया था मई 2020 के लिए, ठीक है। ये जो 9 लाख रुपए का जो बैटिंग कर रहा ना, कौन सा पोजीशन लिया, शॉर्ट, वो कब के लिए कर रहा है? आज तो आप एक फेब में खड़े हो, लेकिन आप मई 2020 के लिए बैटिंग कर रहे हो, शॉर्ट पोजीशन ले रखा है। The contract multiplier is 75, ये लो, एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना मल्टीप्लायर, 75 यूनिट्स, ठीक। सर एक बात बताओ, लॉन्ग पोजीशन लिया कि शॉर्ट? शॉर्ट लिया। एक फ्यूचर का प्राइस कितना, वो तो यहीं से निकल जाएगा। 9 लाख रुपया लगाया, टोटल कितना है, 5 कॉन्ट्रैक्ट, तो एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का सर, 9 लाख डिवाइडेड बाय 5, तो सर एक कॉन्ट्रैक्ट आया 1,80,000 का। और कितने एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना निफ्टी है, 75, तो एक निफ्टी का कीमत पता लग सकता है क्या, डिवाइडेड बाय 75, तो एक निफ्टी सर 2400 रुपए का, और आप कह रहे हो कि 2400 से कम होगा। यस, इट मीन्स आपने जो शॉर्ट पोजीशन ले रखा है 9 लाख रुपए का, सबसे पहले आपने 5 कॉन्ट्रैक्ट ले रखा तो 5 से डिवाइड कर दिया तो 1,80,000 एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू, डिवाइडेड बाय 75 किया तो 2400 रुपए। 2400 क्या है, 2400 फ्यूचर वैल्यू है, कब के लिए, मई के लिए, और आप कह रहे हो 2400 से कम होगा। अभी तक क्वेश्चन रीड ही कर रहे हैं हम लोग। Based on the above information, calculate the price of one future contract on 1st Feb 2002. Price of one future नहीं, price of one future contract. 9 लाख रुपया टोटल कितने कॉन्ट्रैक्ट का दिया, 5, तो बताओ एक कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस कितना, 1,80,000। उसमें सोचना क्या था, ठीक। तो पहले पॉइंट में तो वैसे निकल जाएगा। आगे और पढ़ूं क्वेश्चन को। Approximate Nifty Sensex on 1st Feb 2020. If the price of future contract on the same date was theoretically correct, मतलब सर निकालना क्या है, एफ निकालना। सर ये तो एफ दिया है, हो सकता है ये एक्चुअल हो, मुझे नहीं मालूम। पूछ क्या रहा, नहीं एफ नहीं निकालना भाई, अभी सुनो सुनो सुनो। On the same day approximate Nifty Sensex on, F थोड़ी नहीं बोला है, मेरी गलतफहमी हो गई है। ओ शिट।
ठीक, सुनना मेरी बात को ठीक से। हमने यहाँ की बात हो रही थी और ये वाली डेट थी, टोटल कितना लगा था 9 लाख डिवाइडेड बाय 5 किया तो 1,80,000 एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के डिवाइडेड बाय कितना किया, कितना किया था यार, डिवाइडेड बाय 75 किया तो ये आ गया 2400, और आप कह रहे हैं 2400 से नीचे जाएगा। ये क्या है, यही तो एफ है, ये पर ये एफ कौन सा वाला, एक्चुअल। अब अच्छे से पढ़ो, मांग क्या रहा है, approximate Nifty Sensex on first Feb 2020। Nifty future नहीं बोला है, निफ्टी सेंसेक्स ये कुछ नाम नहीं है यार, ये तो निफ्टी बोल देता या सेंसेक्स बोल देता। निफ्टी, मैंने निफ्टी फ्यूचर पढ़ लिया था, बोले निफ्टी या सेंसेक्स होना चाहिए, निफ्टी या सेंसेक्स का वैल्यू बताइए फर्स्ट, मतलब सर यहाँ का वैल्यू पूछ रहा फर्स्ट फेब का, हाँ तो सर शुद्ध हिंदी में एक बात बोले, वो हमसे क्या स्पॉट पूछ रहा है, यस स्पॉट। आपको पता है F is equal to S E power R minus one, ऐसे कुछ करते थे। अगर मैं कहता हूं हमें ये पता है, हमें ये पता है, तो ये तो निकल ही सकता है, पर ये जो दिया रहता है ये तो थ्योरेटिकल होना चाहिए ना तभी है, पर ये जो है ये तो एक्चुअल है। फिर से बोल रहा हूं, वो एस पूछ रहा है, हमें सब कुछ पता, हमें आर पता है, हमें यील्ड पता है, हमें एफ कहाँ पता है। एफ जो निकाला जाता फॉर्मूले में वो होना चाहिए थ्योरेटिकल, और ये कौन सा दिया एक्चुअल। हम हमेशा एज्यूम कर लेते थे अगर कुछ ना बोला है तो जो थ्योरेटिकल एफ है वही एक्चुअल एफ है, लेकिन क्वेश्चन में लिखा हुआ है। अब पढ़ो, आपको निकालना स्पॉट प्राइस, यहाँ स्पॉट लिख देता हूँ, spot price. If the price of future contract on the same date was theoretical correct, theoretical कर, theoretically correct का मतलब ये जो 2400 है ना यही थ्योरेटिकल भी है, ठीक है। On the same date risk free rate और डिविडेंड यील्ड 9% और 6%। फिर मैक्सिमम कॉन्टेंगो और बैकवर्डेशन, ये पढ़ा है मैंने कहीं डिस्कस किया था, कॉन्टेंगो, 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 बैकवर्डेशन, उल्टा बदला सीधा बदला कहीं पढ़ाया हूँ, खैर यहाँ भी डिस्कस कर दूंगा। Pay off of the transaction, carry out calculation on month basis, month basis पे करेंगे, डेज बेसिस पे हम पागल हो गए क्या? सुनो ये सर ये क्या बोल रहा है वो बाद में वन बाई वन करते। सबसे पहले price of one future contract, price of one future contract.
कोई फॉर्मूला नहीं लगा रहा हूँ मैं इसमें, ये सिंपल सा है। Price of one contract is equal to rupees nine lakh divided by five, तो रुपीस वन लाख एटी थाउजेंड। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक। Point number two, calculation of value of Nifty. Approximate Nifty Sensex, value of Nifty as on first Feb 2020। Future price कैसे निकालो सर? एक लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय मल्टीप्लायर, और मल्टीप्लायर में कितना है? 75। तो सर ये आ गया 2400। Formula F is equal to S. Continuously compounding use करने के लिए नहीं बोला है तो ज़बरदस्ती हम यूज नहीं करेंगे। One plus R minus yield into time. F हम कितना ले लें? 2400। एस हमको निकालना है, वन प्लस आर कितना है? 9% और 6%, point zero nine minus point zero six. Period कितना हुआ भाई? फर्स्ट फेब से, फर्स्ट फेब से कब तक? मई एंड तक, लास्ट थर्सडे मई एंड तक। मंथ में कैलकुलेट, डेज में तो करना नहीं। फेब मार्च अप्रैल में 4 महीने, तो फोर बाय ट्वेल्व, तो चौबीस सौ is equal to S point zero nine, point zero nine minus point zero six into four by twelve plus one, one point zero one. तो एस इज इक्वल टू चौबीस सौ divided by one point zero one.
तो सर ये आ गया तेईस सौ छिहत्तर पॉइंट टू फोर। सर सीधी सीधी बात यह है कि, अ, जो फ्यूचर वैल्यू, फ्यूचर उसका फ्यूचर का आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो, वही तो कर रहा हूँ, आगे नहीं पीछे लाना है, स्पॉट निकालना। अगर आगे ले जाना होता तो फ्यूचर होता। ठीक है, ठीक है सर, कोई समस्या है क्या? कोई समस्या नहीं है, आगे चलें। तो वन हो गया, टू हो गया, मैक्सिमम कॉन्टेंगो या बैकवर्डेशन, ये बस यही बात आपको समझा। मैक्सिमम कॉन्टेंगो और बैकवर्डेशन। सुनो, हमेशा हमेशा एफ ज्यादा होता है कि एस, हमेशा नहीं, 99%, सर 99% केसेस में एफ ज्यादा ही होना है, एफ ज्यादा ही होना है। ये बात है कि डिविडेंड बहुत ज्यादा आ गए तो अलग बात है, एफ ज्यादा होता है। एफ ज्यादा है किससे, स्पॉट से ज्यादा ही होना है। तो ऐसा जो मार्केट है उसको हम बोलते हैं कॉन्टेंगो। और अगर एफ कम है जो कि गलत है तो ऐसे को बोलते हैं बैकवर्डेशन। ठीक है, उल्टा बदला बैकवर्डेशन, सीधा बदला कॉन्टेंगो। और एस और एफ के बीच का जो होता है उसको बोलते हैं बेसिस। इट मीन्स बेसिस वैसे निकालने के लिए पूछा नहीं है, पर आपका जो सजेस्टेड है ना उसने जमाने भर की कहानी लिख दिया है। बेसिस इज इक्वल टू होता है एस माइनस एफ। और अगर एक्चुअल में एफ ज्यादा है जो कि होना चाहिए, अगर एफ ज्यादा है तो बेसिस नेगेटिव आएगा। बेसिस भाई स्पॉट ज्यादा है, सॉरी स्पॉट सुनो, बेसिस, बेसिस एफ ज्यादा तो नेगेटिव आएगा, ठीक है। स्पॉट क्या है, कम और कम ही होना चाहिए। अगर बेसिस नेगेटिव है तो इसको हमको बोलेंगे सीधा बदला। मेरी बात समझना, बेसिस नेगेटिव ही होना चाहिए ना यार। बेसिस का फॉर्मूला ये है, इसको आप घुमा नहीं सकते कि एफ पहले लिख देंगे एस बाद में, हाँ एस माइनस एफ। तो स्पॉट प्राइस आपने निकाला था कितना, two three seven six point two four, two three seven six point two four. और फ्यूचर कितना है, चौबीस सौ।
तो बेसिस है negative 23.76, since basis is negative, hence market is said to be contango. Maximum contango is rupees 23.76। ठीक, इस ये 24 लिखा है, ठीक है 24। इसके अलावा भी और कहानी लिखी हुई है तो वो लिख लेना आप, जरूरत नहीं है इतना लिखो, खत्म करो। पॉइंट नंबर 4। अच्छा राउंडेड ऑफ करना था क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं बोला। ठीक, pay off the transactions, pay off the transactions. Sir ये 2100 कब का है? सर ये 2100 क्या चीज है? आपने बैटिंग किया कि 2400 से नीचे जाएगा, ठीक है। लास्ट थर्सडे को में जब एक्सपायरी होना है उस दिन एक्सपायर मैच्योरिटी डेट को 2100 हो गया। क्या आपका शॉर्ट पोजीशन था और ये हो गया 2100, तो बोलो आपको प्रॉफिट की लॉस, प्रॉफिट 2400 माइनस 2100, यस। क्या बोला? Pay off of the transaction, pay off of the transaction, gain on short position of Nifty या सेंसेक्स 2400 माइनस 2100, कितना कॉन्ट्रैक्ट है? 5, और एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का है? 75।
चौबीस सौ माइनस इक्कीस सौ इंटू पाँच इंटू पचहत्तर, तो ये हो गया एक लाख बारह हजार पाँच सौ का प्रॉफिट हो गया। ठीक है जी। और ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि आरटीपी में डला हुआ है तो बात गई, ये क्वेश्चन आरटीपी नवंबर 2020 में तो एग्जाम में भी आया हुआ है। ठीक, तो ठीक है सर, करना है, यस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 55। और 55 कहाँ कहाँ डला हुआ है देखा जाए तो एसएम न्यू सिलेबस में भी और प्रैक्टिस मैनुअल में। प्रैक्टिस मैनुअल क्वेश्चन इतना आसान है कि मैं आपको होमवर्क दे सकता था, होमवर्क देना चाहिए मुझे, होमवर्क, होमवर्क ही दे रहा हूँ, कर लेना इसको, पर पहले डिस्कस कर लेता हूँ। सर करवा दो ना प्लीज़ सर, आप कितना होमवर्क देते हो, ठीक है करवा देता हूँ। A mutual fund is holding the following asset in rupees crores. Investment in a diversified equity shares 90 crores और कैश एंड बैंक बैलेंस है 10 करोड़, तो टोटल मिलाकर कितना है 100 crore. The beta of the equity shares portfolio is 1.1. Beta किसका दिया? सिर्फ इक्विटी शेयर्स 1.1। ठीक। The index future is selling 4300 level. The fund manager apprehends, index future दिया है मतलब सर एफ दिया है क्या? यस एफ दिया हुआ है। बीटा दिया है, बीटा सुनो पोर्टफोलियो का नहीं दिया, सिर्फ इसका दिया, कैश का बीटा नहीं दिया, और कैश का बीटा वैसे भी जीरो होता है। और फंड मैनेजर को लग रहा है कि इंडेक्स गिरेगा और कितने से, बोले 10% से गिर जाएगा। तो पहले मैं बोला how many future index future he should short for perfect hedging. One index future मतलब क्या, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से निकालना है, यस नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में तो कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा सब्सटैंशिएट करना है, आपको बताना कि वाकई अगर 10% से गिरता है, अगर वाकई 10% से गिरता है तो बताइए आपको कितने का प्रॉफिट लॉस होगा। क्या ये क्वेश्चन तो यार हमने, ये तो बच्चा क्वेश्चन हो गया मेरे ख्याल से। बस एक एजम्पशन लेकर इन्होंने काम किया है और वैसे आपको भी करना है। क्या एजम्पशन लेना है कि इन्होंने एज्यूम किया कि कैश और बैंक बैलेंस हमारे पोर्टफोलियो का हिस्सा नहीं है, मतलब उन्होंने वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो 90 करोड़ को मान के काम किया है। तो आप भी वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो, भाई क्या सर ये गलत बात है, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो? एक एग्जांपल में तो आपने कैश एंड बैंक बैलेंस को भी आपने पोर्टफोलियो का हिस्सा माना था कि नहीं माना था? होता है, मैं कब मना कर रहा हूँ, होता एग्जाम्पल जो मैंने पिछली क्लास में करवाया था। पर इस क्वेश्चन को आपको याद करना पड़ेगा।
ये क्वेश्चन बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसमें इसने एज्यूम किया कि कैश एंड बैंक बैलेंस हमारे पोर्टफोलियो का हिस्सा नहीं है, cash is not a part, part of the portfolio ऐसा लिखा। बाकी तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालना और मार्केट को एक साइड 10% से गिराना, और मैंने करवाया हो ना ऐसा एग्जांपल, हाँ सर करवाया, तो ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा कि यस सर ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा, मुझे इस क्वेश्चन को करवाने की जरूरत नहीं, इतना आसान क्वेश्चन है। ठीक है, ठीक है सर, मैं आगे चल रहा हूँ। इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को होमवर्क क्या, यस होमवर्क। क्वेश्चन नंबर 56 में होमवर्क नहीं दे सकता। क्वेश्चन नंबर 56 बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन आया था, आया था जनवरी 2021 में। और सुनो कितने नंबर का आया था, 8 नंबर का क्वेश्चन आया था। अगर ऐसा क्वेश्चन 8 नंबर का आ जाता, 8 नंबर या 6 नंबर का क्वेश्चन था, चलो पढ़ते तो है, 6 नंबर का क्वेश्चन था शायद। लिखा है श्याम बाईस, बेटे ध्यान से समझना, अब, अब कुछ, अब कुछ नई चीज चालू हो रही है, नया कुछ नया है, ध्यान से समझना। श्याम बाईस बाय किया है, मतलब कौन सा पोजीशन है सर, लॉन्ग। श्याम का लॉन्ग पोजीशन है, 10,000 शेयर्स खरीदा एक्स लिमिटेड के, कितने के हिसाब से, 25 रुपए के हिसाब से, ठीक है। एंड ऑप्टन ए कंप्लीट हैज, और कंप्लीट हैज कर दिया इन्होंने, शॉर्ट कर दिया 400 निफ्टी 1100 के हिसाब से, बात खत्म। वही तो करते हैं, इन्होंने खरीद के रखा है, होल्ड करके रखा, तो डर, और उस डर को खत्म करने के लिए क्या किया इन्होंने, it means इसका लॉन्ग पोजीशन है, long position of X limited. कितना शेयर्स खरीदा है, 10,000, कितने के हिसाब से, 25 के हिसाब से, तो सर 2,50,000 लगाया है, ठीक है। और साथ में इन्होंने शॉर्ट कर रखा है कंप्लीट हैज करने के लिए, शॉर्ट पोजीशन ऑन निफ्टी। यहाँ कितना पैसा लगाया है सर, 400 निफ्टी लिया है, कितने के हिसाब से, 1100 के हिसाब, तो 4,40,000, ठीक है।
क्योंकि हमको मालूम है निफ्टी गिरेगा तो ये भी गिरेगा। हमने परफेक्ट हैज कर लिया, बोला भी है कि परफेक्ट हैज किया, कंप्लीट हैज कर दिया। और इस अनुमान से कि एक जगह प्रॉफिट होगा, एक जगह अगर ये गिरा, मान लो जिसमें मेरा लॉन्ग पोजीशन है वो गिरा, तो ये, ये भी तो गिरेगा जिसपे मैंने शॉर्ट कर रखा है, और दोनों नलीफाई हो जाएगा। यही तो हम करते आ रहे हैं और यही हमारा उद्देश्य है हेजिंग का। पर हम जो सोचते हैं हमेशा ऐसा नहीं होता। मतलब, मतलब यार हमारा जो बीटा है, ये बीटा का मतलब क्या होता है? बीटा का मतलब होता है जो पास्ट देख के किया, और बीटा का मतलब होता है सर मार्केट के गिरने से, सुनो बीटा का मतलब ये तो मार्केट के गिरने से एक्स लिमिटेड भी फर्क पड़ेगा, पड़ेगा नो डाउट, लेकिन उसके अलावा भी रिस्क होता है जिसको बोलते हैं अनसिस्टमैटिक रिस्क। अनसिस्टमैटिक रिस्क वो भी देखना है। और एक बात बताऊं, हमने परफेक्ट हैज कर लिया, नो प्रॉफिट नो लॉस। हमको मालूम है यार मार्केट गिरेगा तो मार्केट गिरेगा तो ये भी गिरेगा, नो डाउट, हमें यहाँ, हमें यहाँ लॉस होगा, पर यहाँ क्या हो जाएगा प्रॉफिट, और हमारा प्रॉफिट लॉस बराबर हो जाएगा। लेकिन समस्या क्या है सुनो, 99% पे सही भी हो सकता है, लेकिन एक आध परसेंट ऐसा भी तो हो कि हमने सोचा कुछ हुआ कुछ, मतलब, मतलब बीटा हमारा फेल हो गया। ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट गिरा और हमारा शेयर बढ़ गया, ऐसा भी, ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट बढ़ गया, हमने सोचा था मार्केट क्रैश हो जाएगा, मार्केट ही बढ़ गया, और सर हमारा शेयर पता नहीं हमारे शेयर में कुछ स्पेसिफिक बात होगी, एक्स लिमिटेड में कुछ गड़बड़ हुआ, वो गिर गया। उल्टा भी तो हो सकता है, अगर उल्टा हुआ तो भाई प्रॉफिट लॉस बताओ। तो इस वैरायटी का भी कोशिश, ये भी एक वैरायटी है कि हम जैसा सोचते वैसा नहीं हुआ, कुछ और ही हो गया उल्टा पुल्टा। तो बताइए इन सबसे प्रॉफिट लॉस क्या होगा, इस टाइप का क्वेश्चन है, देखते हैं। तो भाई आपने तो परफेक्ट हैज करने की कोशिश किया, लेकिन हुआ क्या, उसने क्लोज कर दिया उसका position at the closing price of the next day when the share of X limited has fall by 4%। लो भाई यहाँ कितना पोजीशन, यहाँ क्या था लॉन्ग पोजीशन, ये कितने से डाउन हो गया, ये 4% से डाउन हो गया। लो लॉस, हमने तो लॉन्ग पोजीशन था ना, बढ़े ने कितने से फायदा, गिर गया, ठीक है, तो ये भी गिरना चाहिए। और बोले ये भी गिरा, पर ये कितने परसेंट से गिरा, ये गिर गया 2.5% से ये गिरा। तो बताइए इससे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? ऐसा भी हो सकता दोनों गिरे, ऐसा भी हो सकता है ये गिरा और ये बढ़ गया। आपको बस, आपको तो उद्देश्य क्या है, उद्देश्य प्रॉफिट लॉस निकालना, बस तो निकालें। तो चलो काम करते हैं।
कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस। दो लाइन का क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ क्या हो रहा है सर? यहाँ तो लॉस हो रहा है क्योंकि गिर गया है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, loss on, loss on long position of X limited. कितना रुपया लगाया था? दो लाख पचास हजार। तो दो लाख पचास हजार इंटू चार परसेंट, तो दस हजार रुपये का लॉस हो गया। लॉस है तो ऐसा माइनस करके लिख दूँ। और सर यहाँ तो प्रॉफिट हुआ ना, हमारा शॉर्ट पोजीशन था और ये कम हुआ तो प्रॉफिट, ठीक है, profit on short position of Nifty कितना पैसा लगाया वहाँ? चार लाख चालीस हजार। चार लाख चालीस हजार का टू पॉइंट फाइव परसेंट, ग्यारह हजार का प्रॉफिट है, बच गया बेटे। यहाँ तो ओवरऑल देख लें, ओवरऑल तो एक हजार का प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है, ठीक है सर, अच्छा था क्वेश्चन, ठीक है। तो सर इतना सा आंसर, हाँ आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसा आपके पास सजेस्टेड में है, पर ठीक है चल जाएगा ये। तो ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 भी वैसे ही क्वेश्चन है जो अभी किया था। सर कहना क्या चाहते हो? कहना चाहता हूँ होमवर्क, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, सॉल्यूशन तो आपके पास है, प्लीज कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 58 भी वैसे ही क्वेश्चन है जैसे अभी किया था। इंडेक्स अगर एक परसेंट से गिर जाए, अगर इंडेक्स जो है वो दो परसेंट, ठीक है, ये तो हो जाएगा। जस्टिफाइड करना, जस्टिफाइड वाला तो आप अब कर सकते हो होमवर्क। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना है और जस्टिफाई करना।
क्वेश्चन नंबर, दोनों ही क्वेश्चन मैं फिर से बोल रहा हूँ, जो दोनों क्वेश्चन मैंने होमवर्क दिया वो हमारे आईसीएआई मटेरियल के नहीं है, पर कर लीजिएगा क्योंकि आ, हो सकता है कि काम आ जाए। ठीक है सर, हो जाएगा, हो जाएगा, आप चिंता मत करो। क्वेश्चन नंबर 59 आईसीएआई का क्वेश्चन है और कहाँ है स्टडी मटेरियल न्यू सिलेबस और साथ में कहाँ है ये क्वेश्चन पीएम में भी है और मेरे अच्छे क्वेश्चंस में से एक है। सर अच्छे क्वेश्चन का मतलब मुश्किल क्वेश्चन, मुश्किल नहीं है, बस सुनोगे ध्यान से तो बात खत्म हो जाएगी। करे एक बार पढ़ लो, मैं पानी पी लूँ। यस चलो पढ़ते क्वेश्चन। लिखा which position on the index future gives a speculators a complete hedge. याद रखना कंप्लीट हेज कैसे होता है कभी भी अगर आपका लॉन्ग पोजीशन है स्टॉक में तो उधर आपको फ्यूचर में शॉर्ट पोजीशन लेना होता है, ठीक। उसकी वजह क्या है, अगर स्टॉक गिरेगा तो लॉस होगा, पर फ्यूचर भी तो गिरेगा तो उधर प्रॉफिट कमा लेंगे। लेकिन अगर आपका यहाँ, आपका यहाँ स्टॉक में, स्टॉक में अगर आपका यहाँ शॉर्ट पोजीशन है, शॉर्ट सेल कर रखा है, शॉर्ट सेल समझ रहे हो, किसी से उधार लेकर, तो हम क्या चाहेंगे कम हो जाए, हम क्या चाहेंगे कि तीन महीने बाद मार्केट कम हो जाए, पर तीन माह बाद मार्केट बढ़ गया। It means मैं बोल रहा हूं आपका स्टॉक में शॉर्ट पोजीशन है तो डर किस बात का, रेट बढ़ना चाहे। आपका शॉर्ट पोजीशन है ना, शॉर्ट पोजीशन समझ रहे हो, शॉर्ट पोजीशन मतलब शॉर्ट सेल। शॉर्ट सेल में हम भगवान से क्या प्रार्थना करते, गिर जाए भगवान, रेट गिर जाए ताकि हम सस्ते में लेकर सामने वाले को वापस कर दे। तो अगर आपका शॉर्ट पोजीशन है स्टॉक में तो आप भगवान से प्रार्थना यही करोगे कि प्राइस कम हो जाए सर, मार्केट गिर जाए तीन महीने बाद, पर मार्केट बढ़ गया तो जिस बात का डर उसी में बैठेंगे, तो चलो लॉन्ग पोजीशन ले लेते हैं। किसमें, फ्यूचर में। अपोजिट पोजीशन लेना होता है, एक बात तो कसम खा लो, ठीक है। तो लिखा है पहला, the share of Right Limited is going to rise. क्या लग रहा है, बढ़ने वाला है। तो भाई साहब इन्होंने क्या कर रखा है, लॉन्ग पोजीशन ले लिया है, कितने का, पचास लाख का।
तो ऑलरेडी आपने कौन सा पोजीशन लिया है, लॉन्ग, तो भाई आपको हैच करने के लिए कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा, शॉर्ट। और कितने का, 50 लाख। यहाँ कुछ, अ, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालने के लिए हमें बहुत सारी चाहिए, फ्यूचर का प्राइस ये, पर उसने कहा कि सिर्फ अमाउंट बताओ, तो अमाउंट तो बता ही सकते, 50 लाख इंटू 1.25, सिर्फ अमाउंट की बात पूछता था। अभी और बात करूंगा। शेयर ऑफ रॉन्ग लिमिटेड, ऐसा लग रहा है कि डेप्रिशिएट होने वाला है, तो भाई साहब इन्होंने क्या करके रखा है, शॉर्ट, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, कैश मार्केट में शॉर्ट किया है तो हमको क्या करना पड़ेगा, फ्यूचर मार्केट में लॉन्ग लेना पड़ेगा। ऐसे फेयर लिमिटेड का आपको क्या लग रहा है कि कुछ नहीं होने वाला, फिर भी आपने क्या लेकर रखा, शॉर्ट लेके रखा कैश मार्केट में, तो इसको काटने के लिए क्या लेना पड़ेगा, लॉन्ग लेना पड़ेगा। ठीक है सर, फिर से और समझाओगे कि अच्छे से समझा रहा हूँ, टेंशन मत लो। एक टेबल बना के करें तो ज़्यादा अच्छा है क्या? Yes. Statement showing position in future market. तो पहला कॉलम आ जाएगा कंपनी कौन कौन सी है भाई आपके पास। सर कंपनी है हमारे पास राइट लिमिटेड है पहला, राइट, दूसरा है रॉन्ग, रॉन्ग, और तीसरा कौन सा है, फेयर, फेयर। यहां तक कोई दिक्कत है कि यहां कोई दिक्कत नहीं। अब ये बताऊं कि position in, position in cash market, ऐसा लिख लेते हैं, position in cash market. Sir वो बाद में लिखते, सबसे पहले वैल्यू लिख ले क्या है। चलो पहले position in cash market, position in cash कैश मार्केट में इनका पोजीशन क्या क्या है? राइट लिमिटेड का क्या पोजीशन है? सर राइट लिमिटेड का जो पोजीशन है ना वो लॉन्ग है, और सर रॉन्ग लिमिटेड का शॉर्ट है, और फेयर लिमिटेड का भी शॉर्ट है। ठीक है, कितने अमाउंट का है? तो इसका है पचास लाख का, और सर इसका है पच्चीस लाख का, और सर इसका है बीस लाख का। ठीक है, और बीटा क्या है? तीनों का बीटा भी पता होगा हमको। पहले वाले का बीटा है वन पॉइंट टू फाइव, दूसरे वाले का बीटा है एक तो one point two five point nine, और तीसरे का बीटा पॉइंट सेवन फाइव। अब जाएगा position in, position in future market. अब सुनना ध्यान से, मैंने कहा काटने के लिए कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा? Opposite position. Right limited का आपने लॉन्ग कर रखा है पचास लाख, बढ़ेगा तो फायदा, पर मार्केट गिर गया तो, तो चलो उसी में बैटिंग करते। कितने रुपए का बैटिंग करते? वैसे नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हम निकालते थे, value of portfolio into beta of portfolio, target beta क्या रखना है? जीरो डिवाइडेड बाय एम नहीं मालूम, एफ नहीं मालूम, तो ठीक है अमाउंट भर बता दो सर। पचास लाख इंटू वन पॉइंट टू फाइव, तो हमें फ्यूचर में सिक्सटी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का क्या करना पड़ेगा? निफ्टी में, निफ्टी में लॉन्ग है तो उसका अपोजिट क्या करना पड़ेगा? शॉर्ट। ठीक है सर, पच्चीस लाख इंटू पॉइंट नाइन, यहाँ शॉर्ट है तो इधर बाईस लाख पचास हजार, ये क्या करना पड़ेगा सर? ये करना पड़ेगा लॉन्ग।
और सर बीस लाख इंटू पॉइंट सेवन फाइव, तो सर पंद्रह लाख, ये क्या करना पड़ेगा, शॉर्ट है तो लॉन्ग। सर इसका मतलब आप निफ्टी में ये सारा काम कर रहे हैं, मान लो निफ्टी या सेंसेक्स जो भी हो, ऐसा कुछ बताया है क्या? ऐसा कुछ बताया नहीं, कंप्लीट है इसके लिए। खैर निफ्टी सेंसेक्स जो भी हो, आप क्या कर रहे हो सर? सर हम निफ्टी में पहले हम शॉर्ट पोजीशन करेंगे, डाउन साइड बैटिंग करेंगे। क्या करेंगे कि निफ्टी गिर जाए, चलो शर्त लगा दी, फिर और बाईस लाख पचास हजार की शर्त लगाई, किस बात की सर? निफ्टी बढ़ जाए। फिर सर पंद्रह लाख का और शर्त लगाएँगे, क्या निफ्टी भाई टोटल में बोलो ना सर, ये बढ़ने की शर्त और ये कम होने की, नेट बोलो, नेट की बढ़ने की कि कट कम होने की, शॉर्ट पोजीशन लेना है कि लॉन्ग लेना है मार्केट में। आप कभी बोलते हैं लॉन्ग लेना है इतने से, कभी बोलते हैं शॉर्ट लेना है। जब आप जाओगे तो बोलेगा नेट बोलो ना यार, निफ्टी में लॉन्ग कर रहे हो कि शॉर्ट कर रहे हो, हम बता रहे हैं कि क्या कर रहे हैं। हम इनका नेट कर देते हैं सर, बाईस बासठ लाख पचास हजार माइनस बाईस लाख पचास हजार माइनस पंद्रह लाख, सर पच्चीस लाख रुपए से हम शॉर्ट कर देंगे। नेट में हम पच्चीस लाख से शॉर्ट करेंगे निफ्टी में, ठीक है। बस क्वेश्चन खत्म हो गया। लेकिन ये पूरी बात समझ में तब आए जब हम एक बार एक बार प्रूव करके देख ले कि एक्चुअल में क्या है। करके देखे, करके देखने में मजा आएगा ना यार। जीरो आना चाहिए ओवरऑल प्रॉफिट लॉस, तभी तो यार परफेक्ट है बोलेंगे। सुना क्वेश्चन नोट कर लिया ना आपने, सॉल्यूशन नोट कर लिया ना, अब कुछ लिखना नहीं है, मैं इसी में लिखूंगा, इसी में लिखूंगा। मान लो, मान लो, मान लो निफ्टी, दूसरा कलर ले लो सर, दूसरा कलर ये वाला कलर अच्छा लगा। मान लो निफ्टी दस परसेंट से डाउन हो गया, निफ्टी डाउन हो गया, इसका बीटा है वन पॉइंट टू फाइव, तो सर ये भी डाउन हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट से, एग्री, ठीक है सर। इसका बीटा नाइन, तो सर ये भी डाउन हो जाएगा कितने परसेंट से, नाइन परसेंट से। इसका बीटा है पॉइंट से, तो सर ये भी डाउन हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। मैं बोल रहा हूँ लॉस हो जाएगा, ये नहीं डाउन हो जाएगा, यहाँ तक ठीक है। अब बस कैलकुलेटर उठाओ, हिसाब किताब करते, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, अच्छे से देखते, सोचते हैं थोड़ा सा। पच्चीस लाख शॉर्ट है, दस परसेंट गिरा तो भाई मेरा तो प्रॉफिट है, इस पे तो प्रॉफिट है, गिरने से प्रॉफिट सर दो लाख पचास हजार का प्रॉफिट, कोई दिक्कत है नहीं सर। ब्लू वाला ले लेता हूँ फिर। पचास लाख लॉन्ग पोजीशन है, गिरा तो लॉस है ना यार, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट से गिरेगा, गिरेगा तो लॉस है। हाँ सर, तो सर पचास lakh into twelve point five percent, sir loss हो गया छह लाख पच्चीस हजार का।
सर पच्चीस लाख नौ परसेंट और शॉर्ट ही है तो प्रॉफिट पच्चीस लाख इंटू नौ परसेंट प्रॉफिट हो गया दो लाख पच्चीस हजार का। सर बीस लाख गिरा और शॉर्ट ही पोजीशन है तो फिर प्रॉफिट बीस lakh into seven point five percent, sir एक लाख पचास हजार का प्रॉफिट। अब निकालो ओवरऑल सिचुएशन, जीरो आना चाहिए तभी परफेक्ट है। दो लाख पचास हजार प्लस दो लाख पच्चीस हजार प्लस एक लाख पचास हजार तो छह लाख पच्चीस हजार खत्म। क्या परफेक्ट है? हो गया। हाँ, ये तब होगा जब सारे स्टॉक्स बीटा के कारण, बीटा जैसे बोला है उस तरह से रिएक्ट करें। अब मैंने कहा कि अगर फ्यूचर मार्केट गिरा दस परसेंट से जिस पे आपने शॉर्ट किया है, क्योंकि इसका बीटा 1.25 है तो ये भी गिरना चाहिए 12.5 परसेंट से, तब परफेक्ट हैज हो जाएगा। लेकिन अगर बीटा है 1.25 तो गिरना चाहिए 12.5 परसेंट से, लेकिन एक्चुअल में कुछ और हुआ, एक्चुअल में 11.5 परसेंट भी हो सकता, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, तो फिर यहाँ जीरो नहीं आएगा, थोड़ा सा प्लस माइनस आएगा। ठीक है, अब उल्टा ही हुआ तो फिर भगवान ही कुछ भी नहीं कर सकता। तो इस तरह से ये सब आपको करने की जरूरत नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से काम किया जाता है। ठीक है सर, बात समझ में आ गई हमारे, इसकी आपको जरूरत नहीं। ठीक, क्वेश्चन यही खत्म हो गया, आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं। बस ये क्वेश्चन था, स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ले ले। यस, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, ये तो और भी अच्छा क्वेश्चन है। और कहाँ से है सर? सेम चीजें, सेम सारी चीजें वही मिलेगी आपको। कहाँ है ये? स्टडी मटेरियल न्यू सिलेबस, और कहाँ मिलेगा आपको? प्रैक्टिस मैनुअल ओल्ड सिलेबस। बनाए क्वेश्चन? यस, लिखा राम बाइस। सर बाय का मतलब लॉन्ग पोजीशन। दस हजार shares of X limited at price of twenty two per share. तो राम का कौन सा है? लॉन्ग पोजीशन। कौन सी कंपनी? एक्स लिमिटेड। बाईस रुपए पर शेयर, कितना? दस हजार शेयर, तो दस हजार इंटू बाईस करो तो सर दो लाख बीस हजार, और बीटा कितना है? वन पॉइंट फाइव। ठीक है, और उसने सेल किया है, सेल का मतलब क्या होता है सर? शॉर्ट पोजीशन। रफ में लिखते हुए चल रहा हूँ। कौन सी कंपनी का? ए लिमिटेड का। चालीस रुपए के हिसाब से पांच हजार शेयर, तो पांच हजार इंटू चालीस, तो साहब ये हो गया दो लाख रुपए। क्या बीटा भी दिया हुआ है क्या? यस सर, बीटा है टू।
He obtain a complete hedge, बोले कंप्लीट हेज करना है किससे, निफ्टी फ्यूचर। निफ्टी फ्यूचर का प्राइस कितना है, एक हजार। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकल सकते एक हजार, मल्टीप्लायर नहीं दिया, ठीक है। He closes out his position at the closing price of the next day when share of X Limited dropped by 2%, share of A Limited appreciated by 10%, Nifty Future dropped by 1%. सबसे पहले तो हमें ये निकालना पड़ेगा कि हमें लॉन्ग करना है कि शॉर्ट करना है। तो पहले पोजीशन चेक कर लेते हैं और फिर ये एक्चुअल में हुआ है, ये जो मैं करके दिखा रहा था ना पिछले क्वेश्चन में, मान लो ये दस परसेंट से गिरा तो ये वो उन्होंने बता दिया कि ये इतने परसेंट से गिर रहा है, ये इतने परसेंट से, इतने परसेंट से, बताओ प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस। कर लेंगे, मुश्किल नहीं। सबसे पहले पोजीशन, तो वही काम करें, statement showing position in future market. Sir table में बनाएंगे कि हाँ मैं तो टेबल में ही बना देता हूँ, टेंशन खत्म हो जाएगा। सबसे पहले क्या रहेगा सर, कंपनी, दो ही तो कंपनी है सर, कंपनी का नाम, कंपनी क्या क्या नाम है, एक है एक्स लिमिटेड और एक है ए लिमिटेड। एक्स लिमिटेड और ए लिमिटेड, ठीक। पोजीशन इन कैश मार्केट, पहला लॉन्ग दूसरा शॉर्ट, लॉन्ग शॉर्ट, अमाउंट कितना है, अमाउंट सर, अमाउंट दो लाख बीस हज़ार आया कैसे दिखाना पड़ेगा, दस हज़ार इंटू बाईस, दो लाख बीस हज़ार, और सर पाँच हज़ार इंटू चालीस, दो लाख। बीटा भी देख लेते एक बार, बीटा कितना कितना बीटा है इसका 1.5, इसका 2, 1.5 2। तो अब यहाँ आ जाएगा पोजीशन इन फ्यूचर मार्केट या position in Nifty, position in future market दो लाख बीस हजार इंटू वन पॉइंट फाइव, सर तीन लाख तीस हजार। लॉन्ग की शॉर्ट, सर लॉन्ग है तो उसका अपोजिट होगा शॉर्ट, ठीक। और यहाँ चार लाख शॉर्ट है तो लॉन्ग, लॉन्ग। तो नेट में देख लो क्या हो रहा है, तो सत्तर हजार लॉन्ग, ठीक। ये हमको पता करना पड़ेगा कि निफ्टी में आप लॉन्ग कर रहे हैं कि शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन में कहीं भी ये नहीं बोला कि नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स कितना है ये बताओ करके, बस उसने कहा कि निफ्टी फ्यूचर जो है वो एक हज़ार में सेल हो रहा है, एक हज़ार में, इसलिए हमारी मजबूरी है हमको दिखाना पड़ेगा नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। मजबूरी क्या, नहीं भी दिखाओगे तो चल जाएगा, इसमें दिखाया है भाई, चलो दिखा देते हैं हम भी, क्या फर्क पड़ता है। मल्टीप्लायर कुछ दिया नहीं है, number of contracts is equal to सत्तर हजार डिवाइडेड बाय एक हजार, तो सत्तर कॉन्ट्रैक्ट कौन सा लो, अपोजिट पोजीशन। यहां तक क्वेश्चन खत्म हो गया था पिछला वाला, लेकिन अब इस क्वेश्चन में आगे बढ़ाकर क्या बोल रहा, यहां तक तो पिछला वाला क्वेश्चन था। बोले मान लो कि आप अपनी पोजीशन क्लोज कर रहे हो, आपकी तीन पोजीशन है अभी, कौन कौन सी पोजीशन है, कहां कहां ये दिख रहा है आपको। एक तो एक्स लिमिटेड, ए लिमिटेड और निफ्टी। एक्स लिमिटेड का लॉन्ग पोजीशन है, आप भगवान से क्या प्रार्थना करोगे कि बढ़ जाए। चेक करो एक्स लिमिटेड का क्या हो रहा, बढ़ जाए, हे भगवान बढ़ जाए, बढ़ जाए, बढ़ जाए, बढ़ जाए, बढ़ जाए। और बोले एक्स लिमिटेड गिर गया, ओहो सर तो लॉस, जैसा सोचा था वैसा नहीं, एक्स लिमिटेड गिरा। चलो देखते हैं, ए लिमिटेड में कौन सा पोजीशन है सर? शॉर्ट है, भगवान गिर जाए, डाउन हो जाए, डाउन हो जाए, और ए लिमिटेड एप्रिशिएट हो गया, ओहो फिर लॉस, दोनों जगह लॉस। निफ्टी में तो फायदा होगा हंड्रेड परसेंट। निफ्टी में आपका कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग। भगवान निफ्टी बढ़े, निफ्टी बढ़े, निफ्टी बढ़े, निफ्टी बढ़े और निफ्टी गिर गया, ओहो, तो सब जगह क्या होगा? लॉस। तो बताओ ओवरऑल प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस? तो निकालें सर, मजा आ रहा है सर, ठीक है। तो कैलकुलेशन ऑफ ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस, सबसे पहले बात किसकी कर ले? ए लिमिटेड का लॉन्ग पोजीशन है, उधर भी क्या सब जगह लॉस है, तो loss on long position of A limited, ठीक है। कितना रुपए लगा है ए लिमिटेड में? दो लाख बीस हजार, और कितने परसेंट से? दो परसेंट से गिर गया, तो दो लाख बीस हजार इंटू टू परसेंट, तो चार हजार चार सौ का तो ये लॉस है, ठीक है। और किसमें लॉस है? एक्स लिमिटेड में। लॉस ऑन एक्स लिमिटेड पहले था क्या? एक्स लिमिटेड पहले था सर, ए लिमिटेड की जगह क्या होना चाहिए था? X limited. Loss on short position of A limited. A limited में कितना पैसा लगाया? दो लाख, और कितने से बढ़ गया है यार ये? तीन परसेंट, दो लाख इंटू तीन परसेंट, तो छः हजार का यहाँ लॉस हो गया। Last loss on long position of Nifty. Nifty में आपने लॉन्ग पोजीशन लिया था, कितने से लिया था सर? चार लाख, बढ़ना चाहिए था, कम हो गया वन पॉइंट फाइव परसेंट, सर यहाँ छः हज़ार का लॉस है। तो साहब जी टोटल लॉस कितने का है? ओवरऑल लॉस बारह हज़ार प्लस चार हज़ार चार सौ, सोलह हज़ार चार सौ का लॉस है। आंसर मैच कर लो सर, मैच किया ग्यारह हज़ार चार सौ पचास, कहाँ गड़बड़ हो गया भाई? चेक कर लेता हूँ भाई, मुझसे तो पता नहीं कहाँ कैलकुलेशन मिस्टेक हो रहा। सर उसने तो कुछ अलग कर रखा, कोई बात नहीं, हम अपने हिसाब से देख लेते हैं। पहला तो दो लाख बीस हज़ार, दो लाख बीस हज़ार का कितना परसेंट? दो परसेंट एक्स लिमिटेड का, दो लाख बीस हज़ार का दो परसेंट, दो, दो लाख बीस हज़ार का दो परसेंट, चार हज़ार चार सौ, ये ठीक है। फिर दूसरा जो पैसा लगा दो लाख और दो लाख का तीन परसेंट से अप्रिशिएट हो रहा है, दो लाख का तीन परसेंट छः हज़ार, ठीक है। फिर चार लाख का वन पॉइंट फाइव परसेंट, ये भी छः हज़ार। चार लाख का, हा, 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 चार लाख से लॉन्ग किया हूँ कि मैंने? सर सत्तर हज़ार से लॉन्ग किए हो आपने, हद नहीं कर दिया आप। ओके गलती हो गई, सत्तर हज़ार का वन पॉइंट फाइव परसेंट, मैं वही सोचा कहाँ गलती हो गई भाई। तो सत-, सत्तर हज़ार into one point five percent, तो सर एक हज़ार पचास का यहाँ लॉस है। तो अब गिन लो, एक हज़ार प्लस पचास प्लस चार हज़ार चार सौ प्लस छः हज़ार, तो ग्यारह हज़ार चार सौ पचास का लॉस। ठीक है जी, हाँ बोलो। हाँ सर थक गए हम लोग। अरे नहीं अभी कहाँ थके भाई, बचे हुए क्वेश्चन निपटाना है और कम से कम हमको आज की क्लास में दो क्वेश्चन और बचे यार, आधा घंटा का टाइम है, आराम से होगा, आराम से। ठीक है सर, दो क्या बहुत सारे क्वेश्चन है, पंद्रह, ये तो होमवर्क है जाएगा, और ये बस इतने तो बचा है यार, क्यों टेंशन लेते हो भाई। एक क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट है, बस एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाकी एक क्वेश्चन में थोड़ी सी ना जान लगानी पड़ेगी, बाकी तो फिर हो गया। ठीक है, खत्म होने वाला डेरिवेटिव, ब्रेक लेंगे सर, एक क्वेश्चन और वो देख लेते हैं। अभी मैं सिर्फ दो ही क्वेश्चन करवाऊंगा, उससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाऊंगा। उसके बाद ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद कमोडिटी फ्यूचर और एक क्वेश्चन बचा हुआ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, क्लास ओवर। ठीक है सर, तो चले। यस, एक कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली एक कॉन्सेप्ट है, वो डिस्कस करना था। सुनोगे ध्यान से बच्चों, ध्यान से समझना। मान लो मेरे पास पोर्टफोलियो है, ठीक है सर, तीन सौ लाख का, जिसका बीटा है टू। ठीक है सर, पोर्टफोलियो का मतलब स्टॉक की बात कर लेता हूँ, छोड़ो। मेरे पास है स्टॉक ए, कितना है वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो तीन सौ लाख और बीटा है टू, उसका बीटा है टू। अगर मैं कहता हूं मैं बी में पैसा लगाता हूं और बी में, और कितना लगा देता हूं, मान लो मैं बी में दो सौ लाख रुपए और लगा देता हूं और जिसका बीटा है वन पॉइंट फाइव, तो क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हो सर? क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, समझ में नहीं आता। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ये तो यही तो पढ़ रहे हैं हम बेटे, कुछ सिखाने की कोशिश करूंगा, हल्के में मत लेना। सर निकाल लेंगे, वो ऐसे निकालेंगे ना, तीन सौ इंटू टू प्लस दो सौ इंटू वन पॉइंट फाइव और डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा पाँच सौ। बीटा टू है तो पोर्टफोलियो का बीटा, वेटेड एवरेज बीटा टू आएगा कि उससे, अगर मैं इसको, अब मैं, अब मैं कुछ पूछ रहा हूं, सुन, सुनना ध्यान से, ये मेरा पहले से एग्जिस्टिंग तीन सौ लाख बीटा टू, अगर मैं इसको भी मिला लेता हूं तो मेरा जो पोर्टफोलियो का बीटा है टू से बढ़ेगा कि टू से कम होगा? तो टू से कम होगा, क्योंकि यहाँ बीटा वन पॉइंट फाइव है, तो वेटेड एवरेज करोगे तो टू से कम होगा ना। एक बार करके भी देख लेते हैं, तीन सौ इंटू टू एम प्लस दो सौ into one point five M plus M R C divided by पाँच सौ, पक्का वन पॉइंट एट आ गया। ठीक है सर, इसमें कुछ समझने वाली बात थी क्या? नहीं है, लेकिन अब, अब, अब काम की चीज है। अब मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं, बिल्कुल सावधानी से जवाब देना, सावधानी। वैल्यू पोर्टफोलियो कितना है तीन सौ लाख, बीटा कितना है टू, और मेरा ऑलरेडी कौन सा पोजीशन है लॉन्ग। लॉन्ग पोजीशन का मतलब समझ रहे हो? लॉन्ग पोजीशन का सर, लॉन्ग पोजीशन का मतलब है कि अगर मार्केट बढ़ा तो हमको भी, हमारा भी बढ़ेगा और हमको फायदा होगा। और इसके अलावा मैं और एक जगह पैसा लगा रहा हूं, मैं फ्यूचर में पैसा लगा रहा हूं, निफ्टी फ्यूचर, निफ्टी फ्यूचर। और यहां सुनो, शॉर्ट पोजीशन कर, अब सुनना ध्यान से, अब अब cost please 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 हाथ जोड़ा हूं, ध्यान से सुनना।
अगर मुझे बीटा कम करना है या जीरो करना है तो निफ्टी फ्यूचर में कौन सा पोजीशन लेता था याद करो। सर शॉर्ट, लॉन्ग है तो काटने के लिए शॉर्ट लेते हो ना, इस बीटा को कम करना है तो हम शॉर्ट ही पोजीशन ले रहे हैं ना। अब मैं कहता हूं चलो मैं निफ्टी फ्यूचर में भी पैसा लगाता हूं और मैंने यहां भी लॉन्ग पोजीशन लिया और 200 लाख रुपए लगाया और बीटा फ्यूचर तो वन होता ही होता है, बीटा फ्यूचर वन। तो क्या मेरा अब पोर्टफोलियो का बीटा आप निकाल सकते हो? सोच समझ के जवाब देना। यहां कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग। यहां शॉर्ट ने लिया, यहां भी मैंने लॉन्ग पोजीशन लिया। बस एक क्वेश्चन का जवाब देना। आप जो वेटेड एवरेज करते हो वो छोड़ दो, मेरी बात सुनो पहले, सुनो बस एक क्वेश्चन। मेरा जो पोर्टफोलियो का बीटा है वो कम आएगा कि ज्यादा आएगा? पोर्टफोलियो का बीटा बढ़ेगा कि कम होगा? और जो बच्चे बोल रहे हैं कि कम होगा वो तो बेवकूफ बना रहे हैं यार। कम तो तब होता जब मैं यहाँ शॉर्ट करता, मैं यहाँ लॉन्ग कर रहा हूं। कुछ बच्चे मालूम है कैसे कर रहे हैं पोर्टफोलियो का बीटा ऐसे निकाल रहे हैं। Sir portfolio beta is equal to तीन सौ इंटू टू, ठीक है, प्लस दो सौ इंटू वन, ठीक है, डिवाइडेड बाय पाँच सौ। तो सर आ गया सर, ये तो बच्चों वाला काम हो गया। तीन सौ इंटू टू एम प्लस दो सौ into one M plus M R C divided by पाँच सौ। तो सर बीटा आ गया वन पॉइंट सिक्स। बेवकूफ़ी वाली बात है। जब भी मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं कि पोर्टफोलियो का बीटा मेरा बढ़ेगा कि कम होगा, बढ़ेगा, इधर भी लॉन्ग है और इधर भी लॉन्ग है तो बीटा कटेगा थोड़ी, बढ़ जाएगा। तो क्या ये गलत है? ये टोटली गलत है, टोटली। आप खुद सोच के देखो, एक, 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 एक कुछ लेते हैं कि मान लो, मान लो, मान लो मार्केट दस परसेंट से डाउन होगा, लॉन्ग पोजीशन है, और सर पोर्टफोलियो ये भी मेरा दस परसेंट से, दस नहीं बीटा टू है तो ये बीस परसेंट से डाउन होगा। देख ले एक बार कितना लॉस होने वाला है। मार्केट दस से तो ये बीस से, और दोनों मेरा मेरा लॉन्ग पोजीशन है, तो देख लेते हैं कि कितने का लॉस होने वाला है। तो दो सौ, दो सौ लाख का दस परसेंट कितना होता है सर? बीस लाख का लॉस हो गया, लॉस। और यहां बीस परसेंट, तीन सौ लाख का बीस परसेंट, तो सर यहां भी मेरा साठ लाख का लॉस हो गया। तो टोटल मिलाकर अस्सी लाख रुपए का लॉस हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। तो मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू, सुना, सुनो, सुनो बेटे, मेरे से बीस लाख रुपए मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू था कितना सर? मेरा वैल्यू था तीन सौ लाख, कम हो गया साठ लाख का, तो मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू तो दो सौ चालीस लाख बचा बचा। साथ में इसमें से बीस लाख इधर भी देना पड़ा, लॉस है ना, फ्यूचर में तो आपको पैसे देने पड़ते हैं। तो सर बीस लाख और देना पड़ा, तो मेरा पोर्टफोलियो दो सौ बीस लाख का ही बचा। तो अल्टीमेटली क्या मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू गिर गया? यस। कितना था? तीन सौ, तीन सौ से कितना? दो सौ बीस, मतलब सर मेरा अस्सी लाख का लॉस है।
कितने पे सर? 300 लाख पे। मैं ये थोड़े नहीं लूँगा, मैं 300 लाख पे परसेंटेज में बोलो इंटू हंड्रेड, तो 80 डिवाइडेड बाय 300 इंटू हंड्रेड, तो सर 26.67 परसेंटेज का लॉस है। क्या मार्केट गिरा 10% से? यस। तो क्या पोर्टफोलियो भी गिरा? कितने परसेंट से? 20% से नहीं, 26.67% से। तो अब मेरा, अगर मैं निफ्टी में भी पैसा लगाता हूं तो 26.67% का लॉस हो रहा है और यहाँ 10% का लॉस हो रहा, तो मेरा बीटा गया 2.667। मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ आप बस इतना समझ जाओ। एग्जाम में आता है, अब ध्यान से सुनो, एग्जाम में क्या आता है? एग्जाम में ये आता है कि भाई हमने ऑलरेडी यहाँ पैसा लगाया है और हमने निफ्टी फ्यूचर में भी पैसा लगाया, लेकिन शॉर्ट नहीं किया, लॉन्ग किया, तो बताओ बीटा ऑफ पोर्टफोलियो क्या है। और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो हम इतने सारी कहानी से नहीं निकालना है, बिल्कुल सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। देखो कैसे निकालना, तीन सौ इंटू टू, कोई दिक्कत? निफ्टी फ्यूचर कितने से लॉन्ग किया है? दो सौ, दो सौ इंटू एक, डिवाइड किससे होगा ये इंपॉर्टेंट है। कभी भी मैंने डिवाइड, जब मैंने 80 लाख का लॉस लिखा ना, डिवाइड 500 से नहीं किया, डिवाइड 300 से ही किया। अगर मैं यहाँ डिवाइड 300 से कर देता हूँ तो बोलो क्या होगा, बीटा निकालते हैं, तीन सौ इंटू दो, दो सौ इंटू वन डिवाइडेड बाय तीन सौ, तो देखो बीटा कितना आ गया, 2.667, ठीक है। और यहाँ बीटा कितना आया था, 2.667। यहाँ क्या मैंने घुमाकर निकाला था? यस, मैंने कहा चलो इसको भी 10% से गिरा देते हैं, इसको भी हम कितने से गिरेगा, 20% से गिरेगा, तो उसके हिसाब से फिर मैंने परसेंटेज निकाला घुमाकर, तो यार 26.67 परसेंटेज का एक्चुअल मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू गिरा। बस आप काश आप इतना फोकस कर पा रहे हैं कि यहाँ बेस मैंने 500 नहीं लिखा, 300 लिखा है, वही चीज मैं यहाँ कर रहा हूँ शॉर्टकट से। सर समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं, क्वेश्चन बनाते, क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा, चिंता मत करो, क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा। क्योंकि ना इसमें मैं एग्जाम्पल करवाने से रहा, एग्जाम्पल करवाने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो चलो आओ क्वेश्चन से समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 61, क्वेश्चन पढ़ते एक बार। फिर आप पानी पियोगे, मैं पानी पी लेता हूँ, दो ही क्वेश्चन है तो पानी पीकर दोनों क्वेश्चन निपटाते।
हम्म, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पढ़ते सर क्वेश्चन को। Mister X is having a portfolio of share, एक पोर्टफोलियो है जिसमें शेयर कितने का है, 170 लाख का शेयर एग्जाम में आया है, जुलाई 2021 में आया है। एट करंट प्राइस, और कैश कितने का है, 30 लाख। सर कैश जो है वो पोर्टफोलियो का हिस्सा है कि नहीं, हमेशा से होता है, बस वो एक क्वेश्चन को छोड़ के। बीटा दिया है लेकिन पोर्टफोलियो का बीटा नहीं दिया, शेयर का बीटा दिया, शेयर का 1.6। After 3 month price of share dropped by 3.2%। ठीक है, यहाँ तक तो हम सर ये वाला लाइन क्यों दिया ये नहीं मालूम, ये बाद में सोचेंगे। सबसे पहले क्या निकाल, पोर्टफोलियो बीटा निकालना, ये तो बहुत आसानी से निकाल लेंगे। पॉइंट नंबर 1 में कोई दिक्कत नहीं, मैं यही निकाल कर आ रहा हूँ। पॉइंट नंबर 1, पोर्टफोलियो बीटा, तो beta of portfolio is equal to shares में कितना पैसा लगा है, 170 लाख इंटू शेयर का बीटा दिया कि शेयर पोर्टफोलियो का बीटा दिया 1.6, और कैश कितना है सर 30, और कैश का बीटा तो 0 होता है। डिवाइड में कितना करेंगे, डिवाइड में जैसे कर रहे थे दोस्तों, एक सौ सत्तर into one point six divided by दो सौ, तो ये आ गया सर 1.36। इसमें कोई दिक्कत क्या, कोई दिक्कत नहीं। Point number two, point number two सुनो, फिर से निकालना है पोर्टफोलियो बीटा, फिर से निकालना है पोर्टफोलियो बीटा, निकाल लेंगे। After 3 month portfolio beta जो निकालना है आफ्टर 3 मंथ निकालना। If mister X on current date goes for, साहब इन्होंने फिर क्या किया, लॉन्ग पोजीशन लगाया है 200 लाख, किसमें, निफ्टी फ्यूचर में। याद रखना लॉन्ग है, शॉर्ट नहीं है, लॉन्ग, इधर भी लॉन्ग इधर भी लॉन्ग। तो क्या पोर्टफोलियो बीटा निकाल सकते हो शॉर्टकट से? शॉर्टकट तो मैंने आपको बताया, तो शॉर्टकट क्या है देखो, अगर मैं कहूँ शॉर्टकट से, अगर मुझे पॉइंट नंबर 2 का आंसर देना तो मैं यूँ निकालूँगा, कैसे निकालूँगा सुनना सर, लिखना नहीं है, एक सौ सत्तर इंटू वन पॉइंट सिक्स।
ठीक है, प्लस तीस इंटू जीरो प्लस निफ्टी में भी पैसा लगाया है दो सौ, और निफ्टी का बीटा क्या होता है वन। और सर डिवाइड किससे करेंगे, डिवाइड सोच के बताना सर, डिवाइड करेंगे एक सौ सत्तर प्लस तीस प्लस दो सौ मत कर देना वेटेड एवरेज में, मैंने बताया फ्यूचर वाला नहीं लेंगे। और निकाल लो कितना आ रहा है, एक बार रफली करके देखते हैं। एक सौ सत्तर इंटू वन पॉइंट सिक्स और दो सौ इंटू वन डिवाइडेड बाय दो सौ, तो आंसर आ जाएगा टू पॉइंट थ्री सिक्स। बस बात खत्म। पर but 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 ICAI ने किसी और तरीके से कर रखा। किस तरीके से कर रखा सर? एग्जाम्पल ये है शॉर्टकट, आईसीएआई ने ऐसे शॉर्टकट नहीं किया है, आईसीएआई ने लॉन्ग तरीके से किया है, जैसे मैंने 2.667 निकाला था तो वैसे हमको करना पड़ेगा, ठीक है। इट मीन्स ये वाला जो है ये शॉर्टकट ये काम का नहीं है, हाँ आंसर मैच करने के लिए काम का है। करे आगे काम, अब ध्यान से समझना, बिल्कुल मुझे आपकी हेल्प चाहिए। इसी क्वेश्चन में मेहनत है, मैंने कहा यही क्वेश्चन है समझने वाला। वो बोल रहा है price of share dropped by two percent. सुनोगे मैं क्या निकालना, पोर्टफोलियो बीटा आफ्टर थ्री मंथ्स, ठीक। अब सुनोगे सुनोगे बेटे सुनोगे, आपका पोर्टफोलियो कैसे है, तो चलो बात करते हैं। अगर मेरे को कौन है, नाम क्या है इसका, मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स दो जगह पैसे लगे हैं इसके, कहाँ कहाँ पैसे लगे? एक तो इसने इसका ऑलरेडी पोर्टफोलियो है, पोर्टफोलियो बोलता हूँ, एक तो शेयर्स है और एक है कैश, ठीक है। शेयर्स में कितना लगा हुआ? 170 लाख, 170 लाख, और कैश कितना है? 30, और पोजीशन कौन सा है? लॉन्ग। और बीटा कितना है इसका? सिर्फ शेयर्स का बीटा बताओ सर। शेयर्स का बीटा है 1.6, का बीटा है 1.6। साथ में साहब इन्होंने निफ्टी में भी पैसा लगा रखा है और यहाँ भी पोजीशन कौन सा है? लॉन्ग, ठीक। और कितना पैसा लगा रखा है यहाँ, कुछ बताया है क्या सर? इन्होंने 200 लाख रुपए। और इसका बीटा तो 1 होता ही है। अब मैं आपसे कुछ बोल रहा हूँ, निफ्टी का बीटा, सॉरी शेयर का बीटा है 1.6, इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है कि अगर निफ्टी गिरेगा 10% से तो ये भी गिरेगा, पर 10% से नहीं 16% से। अब उसने, वो आपको बताएगा, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं, अगर सर अगर ये गिरेगा 16% से तो निफ्टी गिरेगा 10% से। कुछ भी बताए उसने, एक चीज बताया बस, शेयर ड्रॉप्ड बाय 3.2%। ये इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है। इस बार वो ये नहीं बता रहा कि ये गिरेगा, वो बोल रहा है ये गिरेगा, ये गिरेगा कितने से? 3.2% से। ये डाउन हो जाएगा, ये डाउन हो जाएगा 3.2% से। तो बताओ मार्केट कितने परसेंट से डाउन होगा? ये बता दिया तो टेंशन खत्म। सर बीटा है 1.6, बिल्कुल। सर बीटा का फॉर्मूला क्या है? Calculation of percentage fall in Nifty, beta is equal to, beta का फॉर्मूला क्या है? Percentage change in shares divided by percentage change in Nifty. क्या बीटा पता है हमको? यस, कितना? 1.6। परसेंटेज चेंज इन शेयर्स पता है क्या? 3.2। तो क्या परसेंटेज चेंज इन मार्केट निकल सकता है? X is equal to 3.2 divided by 1.6।
तो कितना? 2%। तो बोलो मार्केट कितने से गिरेगा सर? 2% से ये भी गिरेगा। ठीक है सर, ये तो यूनिटरी मेथड से होता, हो सकता था, कैसे बेटे? सर 1.6 के लिए 3.2% डाउन होता है तो 1 के लिए कितना डाउन होता है? हाँ ना यार, फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, सीधा दिख रहा है। मुझे ना ये निकालना, क्यों निकालना वो मैं समझा दूँगा कि यार मार्केट कितने से डाउन हो। मैं एक्चुअल में चाहता हूँ कि ओवरऑल लॉस कितना हो रहा है मेरा हो जाए। मैं ओवरऑल लॉस जब तक नहीं निकालूँगा तब तक मेरा पोर्टफोलियो का बीटा नहीं निकलेगा। It means जो पिछला एग्जाम्पल था, पिछला जो मैं एग्जाम्पल कर रहा था, याद करो, इसमें मैं इसको भी बता रहा था यार ये 10% से इधर कितना लॉस हुआ, इधर कितना लॉस हुआ, दोनों को प्लस किया और फिर मैं यहाँ तक पहुँचा। कैसे पहुँचा खुद सोच कर देखो ना यार, यहाँ तक मैं वहीं तक पहुँचना चाहता हूँ बिना एग्जाम्पल करवाए, इसलिए मुझे थोड़ा आपको थोड़ी सी तकलीफ होगी, पर टाइम कम है यार, टाइम का फायदा उठाते। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ गई कि मार्केट कितने परसेंट से गिरने वाला, 2% से। यहाँ तक ये समझ में आ गया तो फिर काम हो गया। तो करे ओवरऑल प्रॉफिट लॉस निकाल लेते कि क्या हो रहा है। सबसे पहले ये कितने परसेंट से गिर रहा है, 3.2% से। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस निकाल रहा हूँ after 3 month. Calculation of value of portfolio निकाल रहा हूँ, value of portfolio after 3 month. सबसे पहले वैल्यू ऑफ शेयर पोर्टफोलियो कितने का था, 170 लाख का, कितना डाउन हो गया, 3.2%। 170 माइनस 170 लाख का 3.2%, तो सर ये बचा 164.56। ठीक, loss on long position. Nifty, Nifty में कितना पैसा लगाया था, 200 लाख का 2%, दो सौ लाख का दो परसेंट तो कितना होता है, दो सौ इंटू दो, चार लाख। पर ये चार लाख जो लॉस हो रहा है ना, उससे मेरा पोर्टफोलियो नहीं, उसका उससे मेरा कैश कम हो जाएगा। मुझे कैश, कैश था कि मेरे पास कुछ कैश था तीस लाख, इस तीस लाख में से चार लाख निकाल कर देना पड़ेगा भाई स्टॉक एक्सचेंज को। तो कैश बैलेंस तीस लाख माइनस चार लाख, तो सर ये छब्बीस लाख ही बचा। तो value portfolio after three month एक सौ चौंसठ पॉइंट फाइव सिक्स प्लस छब्बीस, तो सर वैल्यू पोर्टफोलियो बचा एक सौ नब्बे point five six lakh. Value portfolio after three months. ठीक है, ठीक है। अभी क्या करना है इसके बाद, इसके बाद परसेंटेज चेंज इन पोर्टफोलियो। पहले मेरा पोर्टफोलियो था दो सौ लाख का, दो सौ लाख कौन सा मालूम है, एक सौ सत्तर और तीस टोटल मिलाकर कितना होता है दो सौ लाख। अब बचा मेरा पोर्टफोलियो one nine zero point five six, base में दो सौ ही आएगा इंटू हंड्रेड, दो सौ minus one nine zero point five six divided by दो सौ इंटू हंड्रेड, तो सर ये हो गया four point seven two percent. इसका मतलब सर मार्केट अगर गिरता है दो परसेंट से तो हमका हमारा पोर्टफोलियो भी गिरा, पर कितने परसेंट से, four point seven two percent से, क्योंकि आपने निफ्टी में लॉन्ग किया था तो ज़बरदस्ती कैश भी हमको देना पड़ गया। ठीक है, तो अब beta of portfolio after three month निकल जाएगा। Beta of portfolio after three month कितने परसेंटेज का चेंज हुआ, four point seven two percent divided by क्या कर दूं, टू परसेंट।
तो 4.72 डिवाइडेड बाय 2, तो आंसर आ गया 2.36। और यही मैंने भी यही तुरंत निकाल लिया था 2.36। पर सुनो ये चलेगा नहीं, चलेगा लंबा वाला। अच्छा सर ठीक है, प्रैक्टिस लगेगी, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इस पर प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस के बिना नहीं होगा, इस पर प्रैक्टिस चाहिए। सर एक क्वेश्चन होमवर्क दे दीजिए, क्वेश्चन नंबर 62 होमवर्क है आपके लिए। तो वैसे ही वाला क्वेश्चन है, कर लेना भाई प्रैक्टिस के लिए, न्यू सिलेबस में भी डाला है और प्रैक्टिस मैनुअल में भी डाला। कुछ टाइम बचा है क्या सर? 7 मिनट बचा है, तो एक क्वेश्चन हो जाएगा। ओहो सर इतना बड़ा कोई इतना बड़ा नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल, टेंशन मत लो। पढ़ते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 63 लास्ट क्वेश्चन है बीटा में, लास्ट में एक क्वेश्चन और बचा, वो ब्रेक के बाद कर लेंगे, ये वाला क्वेश्चन तो खत्म करेंगे। लिखा future contract on BSE index with 4 month maturity is used to hedge the value of portfolio over the next 3 month. Sir ऐसा क्वेश्चन किया हुआ है, यस। टोटल पीरियड कितना है सर? वैसे तो हमें 3 मंथ के लिए हेज करना है, पर यूज कौन सा वाला कर रहा है? 4 मंथ वाला फ्यूचर यूज करेंगे, ये बात थी। The following information is available, value of portfolio ये दे रखा, ठीक। आगे क्या दिया, बीएसई सेंसेक्स ऑन 1 जनवरी 2022, यहाँ का मतलब सर बीएसई सेंसेक्स ऑन 1 जनवरी, आज की डेट कौन सी है भाई? एंटिसिपेटेड ऑन 1 सितंबर 2021, आज की डेट है 1 सितंबर 2021, ठीक। और हम अनुमान लगा रहे हैं आज कि 1 जनवरी 2022, 1 जनवरी 2022 मतलब सितंबर से सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 4 महीने बाद यहाँ के लिए जो फ्यूचर वैल्यू है आज वो कितना है? Five eight five eight five eight zero. हम यहाँ सोच रहे हैं कि 4 महीने बाद जिस पे हम बैटिंग करना है उसका फ्यूचर वैल्यू है 58580, ठीक। BSE Sensex on 1 January 2022, anticipated on 1 दिसंबर 2021। जब हम यहाँ पहुंच गए, जब हम यहाँ पहुंच गए तो यहाँ के लिए 1 मंथ फ्यूचर लगेगा। ऐसा क्वेश्चन किया है तो दिक्कत नहीं होना चाहिए। 1 मंथ फ्यूचर मतलब इसी डेट के लिए, और ये एंटिसिपेशन है कि 56641.25 होगा।
जब यहाँ थे तो 4 मंथ फ्यूचर ये दिख रहा है, इस पे हमने बैटिंग किया होगा, कौन सा पोजीशन लिया, ये तो कुछ हैच कर रहा है तो हमने शॉर्ट ही पोजीशन लिया होगा कि प्राइस गिरेगा। और हम भगवान से, और हमें सौदा कब काटना है, यहाँ नहीं यहाँ काटना है। जब हम यहाँ पहुँचे तो हमने, हमको पता लग गया कि यहाँ 56641 है, मतलब हमने कहा कम होगा और कम ही हो गया तो हमारा प्रॉफिट है। It means वहाँ, अ, एक क्वेश्चन था जिसमें हम कैलकुलेट करते थे, ये भी कैलकुलेट करते थे, ये भी कैलकुलेट करते थे, इस बार उसने दे दिया। डिविडेंड यील्ड दे रखा है 6% per annum, 181 days T bill offer a rate of interest 9% per annum. ठीक है सर, ये 181 डेज टी बिल क्या कर रहा है? टी बिल जो है वो 181 दिन का, आ, के लिए इश्यू किया गया था, 181 डेज के लिए ट्रेजरी बिल इश्यू किया था, पर उसका जो रेट है ना वो पर एनम बनाकर दे दिया है। तो ये 181 डेज के लिए कंफ्यूज मत होना कि क्या दिया हुआ करके। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो दिया 1.5, ठीक है। You are required to calculate, मांग क्या रहा है? Present value of Sensex as on 1 September 2021, 1 September 2021, ये जो है ना इसका स्पॉट प्राइस मांग रहा है, स्पॉट प्राइस प्रेजेंट वैल्यू यहाँ के लिए इसका प्रेजेंट वैल्यू मांग रहा है। ये तो स्पॉट प्राइस ये तो वो होगा ना यार, अगर अच्छे से पढ़ो वही मतलब हो रहा है। Present value of Sensex as on 1 September 2021, यहाँ के लिए प्रेजेंट वैल्यू मांग रहा है, मतलब स्पॉट प्राइस मांग रहा है। तो सर ये हो जाएगा कि प्रेजेंट वैल्यू ही नाम लिखूं मैं क्या, पर calculation of present value of Sensex as on 1 September 2021. F is equal to S, continuously compounding नहीं है शायद, 1 plus R minus ये टाइम। F हमको पता है।
Five eight five eight zero, five eight five eight zero, S निकाल लेंगे, वन प्लस आर नौ percent point zero nine, dividend छः percent point zero six, month four ले लेते हैं, five eight five eight zero is equal to S, point zero nine minus point zero six into four by twelve plus one, one point zero one, S is equal to five eight five eight zero divided by one point zero, तो सर फिफ्टी एट थाउजेंड। क्या गजब का क्वेश्चन है यार, मालूम हमने ऐसा क्वेश्चन बनाया था और उसमें ना मालूम है क्या था, ऐसे ही क्वेश्चन था बिल्कुल ऐसा, उसमें ये नहीं दिया था, उसमें स्पॉट प्राइस दिया था और उससे हमने फ्यूचर प्राइस निकाला। भाई साहब क्वेश्चन वही है, बस उसने फ्यूचर प्राइस दे दिया और इससे स्पॉट प्राइस निकाला। ऐसे यहाँ भी, यहाँ स्पॉट प्राइस दिया था, याद करो याद करो, और फ्यूचर निकाला था एक महीने बाद का। इस बार फिर एक महीने बाद का फ्यूचर दे दिया, बोलता यहाँ का वैल्यू निकालो, यही तो बोल रहा पॉइंट नंबर टू। अच्छा टर्नआउट वैल्यू मतलब वही प्रेजेंट वैल्यू एक दिसंबर 2021 का, एक दिसंबर 2021 का प्रेजेंट वैल्यू निकाला, यहाँ का वैल्यू निकाला, यहाँ का ये, ये कितना टर्नआउट होके क्या हो गया। अगर आप क्वेश्चन देखोगे ना, वो वाला क्वेश्चन नंबर भी मैं बता देता हूँ, क्वेश्चन नंबर बता देता हूँ, आपको मजा आएगा करने में। सर हमको मालूम है कौन सा क्वेश्चन नंबर, छोड़ो ना यार, आपको मालूम है उससे मुझे क्या लेना देना, मैं खुद बताऊंगा आपको क्वेश्चन नंबर। दिख नहीं रहा, हाँ दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, फिफ्टी वन यही क्वेश्चन है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। ठीक, फिर से क्या बोला है जरा देखते हैं। फिर से प्रेजेंट वैल्यू बोल रहा है तो फिर से निकाल लेते। प्रेजेंट वैल्यू कब की निकालना है, एक, एक दिसंबर 2021 की। Calculation of present value of Sensex as on एक दिसंबर 2021।
फॉर्मूला लिखा हुआ है तो फॉर्मूले पे एफ, एफ अब की बार कौन सा लेना है, एफ, एफ ये वाला लेना, five six six four one point two five, five six six four one point two five is equal to S one plus point zero nine minus point zero six to one by twelve, तो five five six six four one point two five is equal to S into point zero nine, point zero nine minus point zero six divided by twelve plus one, one point double zero two five. S is equal to five six six four one point two five divided by one point double zero two five. तो सर ये आ गया फिफ्टी सिक्स फाइव हंड्रेड। बस पीछे उसी क्वेश्चन को उसने ना रिवर्स करके दे दिया, बैक कैलकुलेशन करने के लिए बोल दी। और कुछ मांगा क्या? Number of contracts to hedge the portfolio, number of contracts मांगा है। फोर मंथ वाला लेंगे फ्यूचर, मतलब इससे हैज करेंगे। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स फॉर्मूला है ही हमारे पास। Number of contracts is equal to value of portfolio into target beta minus beta of portfolio divided by F into M into beta of future. तो वैल्यू पोर्टफोलियो कितने का है? One one six zero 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 zero. Target beta perfect hedge करना है जीरो। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव डिवाइडेड एफ कौन सा वाला, फोर मंथ वाला यूज करना है, five eight five eight zero.
Five eight five eight zero. Multiplier के लिए कुछ दिया है क्या? हम्म, फिफ्टी टाइम्स, और ये तो वन ही होता है। वन वन सिक्स दो जीरो तीन zero into one point five divided five eight five eight zero divided by fifty. Five point nine four contract short, five point nine four that is six contracts short. Short बोल दो या सोल्ड बोल दो। क्वेश्चन अच्छा था लेकिन ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में भी आया था भाई, एग्जाम में आया था दिसंबर 2021 में। वाकई अगर इस टाइप का घुमाकर क्वेश्चन पूछेगा ना, अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है। वैसे नॉर्मल जो ट्रेंड चल रहा था ना उससे हटके क्वेश्चन था। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद एक क्वेश्चन बाकी है शायद, वो क्वेश्चन करके कमोडिटी, पहले कमोडिटी फ्यूचर करेंगे, उसके बाद लास्ट में वो क्वेश्चन बना लेंगे, टेंशन खत्म, ठीक है। ठीक है सर, या फिर सर पहले ना क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन उसके बाद कमोडिटी, क्या सब एक साथ हो जाए ना यार तो वो ज़्यादा अच्छा। ठीक है जी, ब्रेक है आप लोगों का, और आज चाहे कितना भी टाइम लग जाए क्लास ख़त्म करके रहेंगे डेरिवेटिव।